Vande Mataram students. Students, today's our subject is GK. In GK subject we see chapter number 7 and chapter number 7 name is free time. बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट जीके है और जीके सब्जेक्ट में आज हम करने वाले हैं चैप्टर सेवन और उसका नाम है फ्री टाइम। बच्चों, आप पूरा दिन कौन सी कौन सी एक्टिविटी करते हो? आप सुबह जागते हो, नहाते हो, ब्रेकफास्ट करते हो, फिर आप अभी क्या करते हो? आप जो ये ऑनलाइन जो वीडियो आती है वो आप देखते हो, फिर आप होमवर्क करते हो, फिर आप आपके बचे हुए टाइम में क्या करते हो? तो वही हम आज देखने वाले हैं। और आज के समय में तो फ्री टाइम में बच्चे क्या करते हैं? मोबाइल फ़ोन में गेम्स खेलते हैं और मोबाइल फ़ोन में वीडियोस देखते हैं। उसके अलावा आप कभी-कभी गेम खेल लोगे, लेकिन आज के टाइम में तो यही ज़्यादा होता है। लेकिन बच्चों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये दिखाऊंगी कि आप फ्री टाइम में कौन-कौन सी एक्टिविटी आप कर सकते हो। तो चलो बच्चों, स्टार्ट करते हैं। Here are some activities that you can do in your free time. यहाँ पर बहुत सारी ऐसी एक्टिविटी है जो आप अपने फ्री टाइम में कर सकते हो। तो चलो बच्चों, उसके बारे में जाने। तो सबसे पहली एक्टिविटी देखो, तीन बच्चे बैठे हुए हैं और यहाँ पर वो कागज से कुछ कर रहे हैं और ये हुआ क्राफ्ट। क्राफ्ट्स जो बच्चों को बहुत पसंद है। इस तरीके से क्राफ्ट की मदद से, पेपर की मदद से डिफरेंट डिफरेंट लुक आप देख स-, देख दे सकते हो। क्या बना सकते हो आप? काइट बना सकते हो, इस तरीके के पर्सन बना सकते हो और, और क्या बना सकते हो, और, और प्लेन बना सकते हो। तो क्राफ्ट करना अगर आपको अच्छा लगता है तो आप अपने फ्री टाइम में क्राफ्ट करो। डांसिंग, डांसिंग भी बहुत सारों को पसंद है। कभी आप जब भी फ्री होते हो तो एक डांसिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जो एक्सरसाइज भी हो जाएगी, जिससे आपकी बॉडी, बॉडी क्या मेंटेन भी होगी और साथ में ये एक फन एक्टिविटी भी हो जाएगी। जो क्या होता है, डांसिंग जो है वो सॉन्ग, सॉन्ग प्ले होता है, इसकी वजह से हमें डांस करना अच्छा भी लगता है और थकावट भी नहीं होती है। इसीलिए फ्री टाइम पे हम ये एक एक्टिविटी कर सकते हैं।
वॉचिंग टीवी, टीवी देखना किसे नहीं पसंद? टीवी देखना सभी को पसंद है। फ्री टाइम होता है तभी क्या करना चाहिए, हमें हमारी फैमिली के साथ अच्छे से प्रोग्राम देखने चाहिए। Watching TV is a good activity for spending free time. आगे देखिए, रीडिंग। रीडिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जो हमारे माइंड को, दिमाग को तेज़ भी करती है और हमारा टाइम भी स्पेंड हो जाएगा उससे। तो एक reading activity free time, free time के लिए बहुत ही अच्छी, अच्छी है, जो मुझे भी बहुत पसंद है। स्कीपिंग, बच्चों आप ऐसी टाइप की रोप से कभी आपने स्किप किया रहेगा? ये एक फ्री टाइम में आप ऐसी गेम अगर आप अकेले हो तो आप खेल सकते हो। इसमें दूसरे किसी की ज़रूरत भी नहीं होती, एक्सरसाइज भी होएगी, हो जाएगी और मज़ा भी आएगा। Skipping. Playing musical instrument, playing musical instrument हमें हमारे फ्री टाइम अगर हमें मिलता है तो हमें इस तरीके की इंस्ट्रूमेंट हमें बजाने चाहिए, जि-, जिससे हमारा क्या होगा, माइंड भी तेज होगा और ये एक एक्टिविटी बहुत अच्छी हो जाती है। तो playing musical instrument is a free time activity. Chatting, अगर कभी आपको फ्री टाइम मिलता है तो आपको क्या करना चाहिए, आपके फ्रेंड के साथ या आपके भाई बहन के साथ आपको टाइम स्पेंड करना चाहिए और उसके साथ बातें करनी चाहिए, जिससे क्या होगा, हमारा टाइम स्पेंड हो जाएगा और हमें अच्छा भी लगेगा, ताकि हम, क्योंकि हम हमारी बातें दूसरे के साथ अच्छे से शेयर करेंगे तो हमारा, हमें अच्छा लगेगा। ड्राइंग, ड्राइंग किसे नहीं करना पसंद, सबको पसंद है, सबको कलर करना पसंद है। तो कभी भी आपको फ्री टाइम मिले तो आपको ड्राइंग करना चाहिए। प्लेइंग, खेलना तो सभी को पसंद है, टॉयज़ तो सभी के घर में रहेंगे। आप बारबी से, कार से, बॉल से खेलते हो तो आपको फ्री टाइम में इस तरीके की गेम्स भी खेलनी चाहिए। तो बच्चों ये हो गया फ्री टाइम में जो आप एक्टिविटी कर सकते हैं उसके बारे में। अभी थोड़े से क्वेश्चन आंसर है उसके बारे में जाने। Question time, question number A, what do you do in your free time? Take on the right picture given above. अभी क्या करना है, यहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटी दी गई है, आपको फ्री टाइम पे कौन सी एक्टिविटी करनी अच्छी लगती है वहाँ पर आपको टिक करना है। तो मुझे तो फ्री टाइम में एक तो रीडिंग करना और डांस करना अच्छा लगता है, तो मैं ये दो पे मैं टिक करूँगी। आपको जो भी एक्टिविटी अच्छी लगती है वहाँ पर आप टिक करो इस तरीके से।
B, what do you do when your best friend visits you? अगर आपके घर पे कोई आपका फ्रेंड घर पे आता है तो आप, आप उसके साथ किस तरीके से आपको कौन सी एक्टिविटी उसके साथ करना अच्छा लगेगा? तो मैं उसका आंसर इस तरीके से बोलूँगी, when my friend visit, visited my home, so I will hang out with them with a chatting, with a chatting, playing games, playing games, reading some books with them. Okay बच्चों, इस तरीके से आंसर सिर्फ ओरली बोलना है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, अगला हम अगले वाले वीडियो में देखेंगे।